नमस्ते बच्चों, आज हम विषय hindi कक्षा तीसरी में टॉपिक a ki matra सीखेंगे। तो बच्चों, जैसा कि लास्ट वीडियो में आप सभी ने स्वरों के अक्षर अ से आहा तक सीखे थे। बच्चों, जो स्वर के वर्ण होते हैं उन्हें अक्षर की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है और उनका मात्राओं की तरह भी इस्तेमाल होता है। तो दोनों ही तरह से स्वरों का इस्तेमाल होता है, अक्षरों की तरह भी और मात्राओं की तरह भी, दोनों ही तरह से इस्तेमाल होता है। बच्चों, स्वरों की मात्रा होती है। किसकी मात्रा होती है? स्वरों के अक्षरों की मात्रा होती है। और जो व्यंजन क से ज्ञ तक अक्षर होते हैं उनकी मात्रा नहीं होती है। तो बच्चों, किसकी मात्रा नहीं होती है? व्यंजन के अक्षरों की मात्रा नहीं होती है, केवल स्वरों के अक्षरों की मात्रा होती है। बच्चों, a ki matra सीखने से पहले हम कुछ बातों को समझ लेते हैं। जैसे कोई भी शब्द व वाक्य बनाने के लिए मात्रा का प्रयोग किया जाता है। बिना मात्रा के आप कोई भी शब्द व वाक्य बना नहीं सकते हो। मात्रा सिर्फ केवल स्वर के अक्षरों की होती है। जैसा कि अभी मैंने आप सभी को बताया था, व्यंजनों के अक्षरों की मात्रा नहीं होती है, केवल स्वरों के अक्षरों की होती है। मात्रा लगाने पर वर्ण की आवाज़ बदल जाती है। तो बच्चों, क्या लगाने पर वर्ण की आवाज़ बदल जाती है? मात्रा के लगाने पर वर्ण की आवाज़ बदल जाती है। मात्रा से व्यंजन को पूर्ण किया जाता है। तो बच्चों, व्यंजन को किससे पूर्ण किया जाता है? स्वरों के अक्षरों की मात्रा से व्यंजनों को पूर्ण किया जाता है। बच्चों, जैसा कि अ की कोई मात्रा नहीं होती है, अस्वर की सहायता से ही व्यंजन को पूर्ण किया जाता है। जैसे बच्चों, उदाहरण, व्यंजन के वर्णों क से ज्ञ तक के जो व्यंजन होते हैं, उन व्यंजनों के नीचे जो चिन्ह लगा हुआ रहता है उसे हल कहते हैं। जैसे उदाहरण बच्चों, व्यंजन क, क के नीचे जो चिन्ह लगा हुआ है उसे कहते हैं हल। तो उसका उच्चारण क्या होगा बच्चों? आधा क। तो उसका उच्चारण आधा क हम करेंगे। ख, ख के नीचे जो चिन्ह लगा हुआ है हल, तो उसका उच्चारण कैसा होगा बच्चों? आधा ख। ग के नीचे जो चिन्ह लगा हुआ है बच्चों हल, तो उसका उच्चारण कैसा होगा? आधा ग। घ के नीचे जो चिन्ह लगा हुआ है हल, तो घ का उच्चारण कैसा होगा? आधा घ। तो इस तरह हम हल लगाने पर उच्चारण करते हैं व्यंजनों के अक्षरों का। इन सब व्यंजनों को पूरा करने के लिए a ki matra लगाया जाता है, तब जाकर व्यंजन के अक्षर पूर्ण होते हैं। चलो बच्चों सीखते हैं आधा व्यंजन और पूरा अवर्ण। तो पहला व्यंजन है आधा क और अ मिलकर बनता है क। आधा ख और अ मिलकर बनता है ख। आधा ग और अ मिलकर बनता है ग। आधा घ और अ मिलकर बनता है घ। आधा च और अ मिलकर बनता है च। आधा छ और अ मिलकर बनता है छ। आधा ज और अ मिलकर बनता है ज। आधा झ और अ मिलकर बनता है झ। आधा ट और अ मिलकर बनता है ट। आधा ठ और अ मिलकर बनता है ठ। आधा ड और अ मिलकर बनता है ड। आधा ढ और अ मिलकर बनता है ढ। आधा न और अ मिलकर बनता है न। आधा त और अ मिलकर बनता है त। आधा थ और अ मिलकर बनता है थ। आधा द और अ मिलकर बनता है द। आधा ध और अ मिलकर बनता है ध। आधा न और अ मिलकर बनता है न। आधा प और अ मिलकर बनता है प। आधा फ और अ मिलकर बनता है फ। आधा ब और अ मिलकर बनता है ब। आधा भ और अ मिलकर बनता है भ। आधा म और अ मिलकर बनता है म।
आधा य और अ मिलकर बनता है य। आधा र और अ मिलकर बनता है र। आधा ल और अ मिलकर बनता है ल। आधा व और अ मिलकर बनता है व। आधा श और अ मिलकर बनता है श। आधा श और अ मिलकर बनता है श। आधा स और अ मिलकर बनता है स। आधा ह और अ मिलकर बनता है ह। आधा क्ष और अ मिलकर बनता है क्ष। आधा त्र और अ मिलकर बनता है त्र। आधा ज्ञ और अ मिलकर बनता है ज्ञ। स्वाध्याय। बच्चों, जैसा कि अभी आप सभी ने a ki matra को सीखा, अब मैं आपको उसी के संबंधित कुछ प्रश्न पूछूंगी। बच्चों, यह स्वाध्याय अभ्यास है, आपको आपकी किताब में यह स्वाध्याय लिखना है। तो बच्चों, पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। बच्चों, यहाँ प्रश्न में a ki matra के संबंधित कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको खाली जगह पर उत्तर लिखना है। तो पहला प्रश्न है बच्चों, आधा ग और अ मिलकर बच्चों क्या बनेगा? खाली जगह पर क्या आएगा? ग। वेरी गुड बच्चों, तो आधा ग और अ मिलकर बनता है ग। प्रश्न दूसरा है बच्चों, डैश और अ मिलकर बनता है प। तो बच्चों क्या आएगा खाली जगह पर? आधा प। वेरी गुड बच्चों, तो आधा प और अ मिलकर बनता है पूरा प। प्रश्न तीसरा है बच्चों, आधा त डैश और मिलकर बनता है त। तो बच्चों खाली जगह पर क्या आएगा? अ। यस, एकदम सही बच्चों, तो आधा त और अ मिलकर बनता है त। प्रश्न चौथा है बच्चों, आधा ल डैश और डैश। तो बच्चों आधा ल के बाद क्या आएगा खाली जगह पर? अ। वेरी गुड बच्चों, तो आधा ल और अ मिलकर क्या बनेगा बच्चों? क्या लिखोगे खाली जगह पर? ल। यस, तो आधा ल और अ मिलकर बनता है पूरा ल। पांचवा प्रश्न है बच्चों, आधा न और अ मिलकर क्या बनेगा बच्चों? खाली जगहों पर क्या लिखोगे?
पूरा न। यस, तो आधा न और अ मिलकर बनता है न। प्रश्न छठवां है बच्चों, डैश और अ मिलकर बनता है म। तो बच्चों खाली जगह पर क्या लिखोगे? आधा म। यस, तो आधा म और अ मिलकर बनता है पूरा म। प्रश्न सातवां है बच्चों, आधा च और अ मिलकर बनता है, क्या बनेगा बच्चों? खाली जगह पर क्या लिखोगे? च। यस, करेक्ट बच्चों। प्रश्न आठवां है बच्चों, डैश और अ मिलकर बनता है ज। तो बच्चों क्या लिखोगे खाली जगह पर? आधा ज। वेरी गुड बच्चों, तो आधा ज और अ मिलकर बनता है ज। प्रश्न दूसरा, जोड़ियां मिलाओ। बच्चों यहाँ प्रश्न में अ कॉलम और ब कॉलम दिए गए हुए हैं। आपको अ कॉलम को ब कॉलम से मिलाना है सही उत्तर के सामने। तो जैसे उदाहरण बच्चों, पहला प्रश्न है आधा क और अ, तो मिलकर क्या बनता है बच्चों? क। तो उसी तरह आपको बाकी प्रश्न को भी मिलाना है ब कॉलम से।